और अभी मैंने आपको बताया था कि मॉर्निंग स्टार पैटर्न जो होता है वो सबसे अच्छा काम कहाँ पर करता है, तो ऑलमोस्ट हमें हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देखने को मिला था। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन काफ़ी बेहतरीन एक breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास BEML का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड सेवनटीन हंड्रेड के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड थर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड फोर्टी वन हंड्रेड का। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जब भी प्राइस इस लाइन को टच करता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ट्रेंड लाइन का breakout. आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं cup and handle pattern. And आज के दिन हमें इसका भी breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक थ्री सेवन टू फाइव के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है three four five zero rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा थ्री एट सेवन जीरो का, सेकेंड टारगेट है फोर वन फोर जीरो का, एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है ESABINDIA का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड थर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का। तो ऑलमोस्ट हमें हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देखने को मिला था। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो एक यहाँ पर सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखेंगे जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं समवेयर अराउंड 5380 के आसपास, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो सेम लेवल एक सपोर्ट की तरह एक्ट करता है एंड एक यहाँ से reversal. Again price same level को टच करता है, अप साइड में एक बड़ा रिवर्सल, फिर प्राइस इसको ब्रेक करता है एंड डाउन साइड में एक बड़ा मूव, फिर से प्राइस इस लेवल को टच करता है एंड डाउन साइड में एक बड़ा मूव। और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है रेजिस्टेंस का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 5700 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 5200 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 5825 का, सेकेंड टारगेट है 6030 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 6250 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है GLAND फार्मा का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं समवेयर अराउंड 1690 के पास जब भी प्राइस इस लेवल को टच करता था हमें अप साइड में एक मूव देखने को मिलता था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्राइस यहाँ पर breakout देता है एंड अप साइड में एक बड़ा मूव, सेम लेवल के पास आता है रिवर्सल, सेम लेवल के पास आता है रिवर्सल, अगेन एक रिवर्सल, और अभी जो प्राइस है एग्जैक्टली सेम लेवल से एक रिवर्सल लेने की कोशिश कर रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। उतना ही नहीं, अगर आप इन तीनों कैंडल को अगर कंबाइन करेंगे तो इसने एक kind of morning star pattern बना रखा है। तो आप एक यहाँ पर सवाल कर सकते हैं कि जो मॉर्निंग स्टार पैटर्न है वो सबसे बेहतरीन कहाँ पर काम करता है। तो ये जो पैटर्न है ये सबसे अच्छा काम सपोर्ट पर करता है। अब वो सपोर्ट हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है और स्लैंटेड भी हो सकता है। Slanted I mean to say trend line. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1775 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा 1685 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1795 का, सेकेंड टारगेट है 1855 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 1950 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है MAGADSUGAR का और ये रहा इसका चार्ट।
तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि हमने इसको मल्टीपल टाइम्स डिस्कस किया है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, पहले हमने यहाँ पर डिस्कस किया अराउंड 450 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 550 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 835 के आसपास और इसने हाई लगाया था अराउंड 866 का। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन। आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of inverted head and shoulder pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है और जो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न होता है वो बुलिश इन नेचर होता है। That means कि breakout के डायरेक्शन में आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 720 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं स्टॉप लॉस की। तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस बार बार एक रिवर्सल दिखाता है। जैसा कि आप यहां पर नोटिस कर सकते हैं प्राइस कई दिन से इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था बट इसे ब्रेक नहीं कर पाया। इसका reason demand was greater than supply, और इन सिंपल वर्ड आप कह सकते हैं कि बायर्स ज़्यादा एग्रेसिव थे उस लेवल पर as compare to the sellers, that's why the price was not falling. और यही हमारा स्टॉप लॉस होगा जो कि आ रहा है six forty rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 745 का, सेकेंड टारगेट है 790 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 840 का। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है SOLARA का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर फोकस करिए अराउंड 490 के आसपास। जब भी प्राइस इस लेवल को टच करता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिला था। यहाँ पर प्राइस breakout देता है एंड आज के दिन इस प्राइस ने रीटेस्ट किया है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है breakout एंड रीटेस्ट। आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि अगर आप इन तीनों कैंडल को अगर कंबाइन कर देंगे तो इसने एक kind of morning star pattern बना रखा है। और अभी मैंने आपको बताया था कि मॉर्निंग स्टार पैटर्न जो होता है वो सबसे अच्छा काम कहाँ पर करता है। तो जब भी मॉर्निंग स्टार सपोर्ट पर बने या ट्रेंड लाइन पर बने तो वहाँ से आपको बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। Again it is probability not guarantee, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस रिवर्सल को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है।
अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 535 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा 490 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 580 का, सेकेंड टारगेट है 665 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 725 का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.